हेलो एवरीबॉडी, स्वागत है आप सभी का। और आज की क्लास में आज का टॉपिक क्या है? प्रत्यय। ठीक है, इससे पहले हमने क्या पढ़ रखा था? इससे पहले हमने उपसर्ग को समझा था। आज हम प्रत्यय करने वाले हैं, क्योंकि उपसर्ग प्रत्यय कई बार थोड़ा थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं। अब तो नहीं होते होंगे, क्योंकि अब उपसर्ग का मतलब समझ में आ गया। उप यानी जहाँ पर किसी के आगे जाकर हम कोई चीज़ ऐड करते हैं, किसी चीज़ की रचना करते हैं, उसको हम उपसर्ग कहते हैं। और इसी का ही जस्ट उल्टा क्या होता है, जब हम किसी शब्द के पीछे पीछे की तरफ कोई शब्दांश जोड़ते हैं उसको हम प्रत्यय कहते हैं। ठीक है, तो प्रत्यय को समझेंगे। उसके बाद प्रत्यय के अलग-अलग टाइप होते हैं जहां से आपके क्वेश्चन निकलते हैं, और सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस निकलते हैं वो निकलते हैं बिहार बोर्ड में और यूपी बोर्ड में। तो किस तरह से निकलते हैं क्वेश्चंस कि आपको प्रत्यय से रिलेटेड जो उनके टाइप्स हैं उनसे रिलेटेड आपसे पूछा जाता है, उसी से रिलेटेड आपके फिल इन द ब्लैंक्स बनते हैं। तो जो ये परिभाषाएं हैं इनको भी आपको समझना है, रटना नहीं है, याद नहीं करना है, सिर्फ समझना है कि कौन सी चीज़ है, कौन सा एक पॉइंट पकड़ना है जिसके साथ आप परिभाषा बना सको। इसलिए मैं आपको हर एक शब्द का मतलब बताती हूँ, ताकि आप जब आप परिभाषा लिखो तो आपको पता होना चाहिए कि जो भी हम लिख रहे हैं उसका क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है, मतलब वो शब्द का एक्चुअल मीनिंग क्या है। जैसे शब्दांश मैंने कहा तो आपको पता होना चाहिए कि शब्द और शब्दांश दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। लिखने में दिखने में थोड़ी-थोड़ी सेम लगती है, लेकिन दोनों का मीनिंग बहुत अलग-अलग होता है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रहेंगी तो आप परिभाषा बना भी पाएंगे। और जब परिभाषा से रिलेटेड आपको कोई इस तरह से फिल इन द ब्लैंक्स मिल जाएगा तो आप उसको इजीली पहचान के उसका सही आंसर भी लिख पाओगे। ठीक है, मैं अभी से ही ये सारी चीज़ें इसलिए बता रही हूँ ताकि जब एग्जाम के टाइम पे जब ऐसे क्वेश्चंस आएंगे तो पहले का पढ़ा हुआ आपको याद रहे कि हाँ इस तरह के क्वेश्चन आने वाले थे, मैम ने बताया था। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं और समझते हैं प्रत्यय। प्रत्यय और इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी, जिससे आपको थोड़ा इंटरेस्टिंग भी लगेगा कि अच्छा जो हम चीज़ हिंदी में पढ़ रहे हैं उसका इंग्लिश में भी कुछ मीनिंग होता है, इंग्लिश में भी वो चीज़ें यूज़ होती हैं। तो ऐसे ही उपसर्ग और प्रत्यय ये दोनों भी चीज़ें जो हैं आपके इंग्लिश में भी यूज़ होती हैं। ठीक है, सबसे पहले समझते हैं प्रत्यय की परिभाषा क्या होती है। जो शब्दांश शब्दों के अंत में जुड़कर उनके रूप या अर्थ में परिवर्तन या विशेषता ला देते हैं और एक नए शब्द की रचना करते हैं, उन्हें हम प्रत्यय कहते हैं। बिल्कुल ये शब्द रचना का ही एक पार्ट है जिसमें हमने पहले संधि समझा था, उसके बाद समास समझा था, देन हमने उपसर्ग समझा था, एंड नाउ हम क्या समझने वाले हैं, प्रत्यय। तो प्रत्यय क्या होते हैं, किसी भी शब्द के पीछे जुड़ते हैं। क्या जुड़ते हैं, कोई शब्दांश जुड़ता है और उनके अर्थ में क्या आ जाती है, नवीनता आ जाती है, उनका अर्थ परिवर्तित हो जाता है, कोई नई विशेषता आ जाती है, उसको हम क्या कहते हैं, प्रत्यय कहते हैं। परिवर्तन, विशेषता कैसे? अब ऐसा होगा कि कोई शब्द होगा, पहले क्या होता था, उपसर्ग में हम ऐसे लगाते थे कि ये होता था हमारा शब्द, इससे पहले हम कोई शब्दांश डालते थे। ठीक है, इससे पहले हम कोई शब्दांश लिखते थे और यहाँ हम शब्द लिखते थे, लेकिन प्रत्यय में क्या होगा? प्रत्यय में अब ऐसा होगा, यहाँ पे तो होगा आपका शब्द, यानी कोई मूल शब्द जिसका कोई मीनिंग होगा, और यहाँ पर क्या होगा? कोई शब्दांश होगा। तो ये शब्द के पहले जुड़ता था, प्रारंभ में जुड़ता था, और प्रत्यय शब्द के अंत में जुड़ेगा। तो यहाँ पर क्या होंगे? अब जितने भी होंगे वो मूल शब्द होंगे, उनका कुछ मीनिंग होगा। जैसे सबसे पहले दे रखा है धन ई, धन ई, धन पता है मनी, और ई लगाते ही क्या बन गया? धनी। यहाँ पे हम धन मतलब मनी की बात कर रहे थे, और यहाँ पर धनी किसी पर्सन की बात कर रहे हैं, भाई वो जो पर्सन है, वो व्यक्ति जो है वो कैसा है? धनी है, रिच है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया? विशेषता आ गई, कुछ अलग हो गया, परिवर्तित हो गया। पहले सिर्फ हम मनी की बात कर रहे थे, अब हम जिसके पास मनी है उस व्यक्ति की बात कर रहे हैं। तो हो गया ये धनी कैसा, एक स्पेशल हो गया, एक परिवर्तन हो गया। नेक्स्ट है भारत, इंडिया, उसमें हमने प्रत्यय लगाया ईय, तो भारत ईय भारतीय। अब यहाँ पे क्या हो गया, हम किसी कंट्री की बात कर रहे थे, लेकिन जैसे ही हमने उसमें कुछ प्रत्यय लगा दिया तो उस कंट्री के लोगों की बात करने लग गए। तो यहाँ पे क्या हो रहे हैं, चेंजेस हो रहे हैं, मतलब अर्थ बिल्कुल परिवर्तित हो जा रहा है। कहाँ हम भारत की बात कर रहे थे और हम कहाँ बात कर रहे हैं भारतीय की। लेकिन एक चीज क्या है, जैसे उपसर्ग में थी वैसे ही यहाँ पर भी वो चीज है। वो क्या चीज है कि जब भी आप कोई भी शब्द के साथ कोई प्रत्यय डाल रहे हो या कोई भी शब्द के साथ उपसर्ग लगा रहे हो, तो जब भी उनको जोड़ोगे तो उनसे रिलेटेड ही कोई मीनिंग निकलना चाहिए। ऐसा नहीं कि बिल्कुल कुछ अलग ही मीनिंग निकल के आ जाए। जैसे यहाँ पे हम भारत की बात कर रहे थे, ये लगा के भारतीय यानी कुछ कुछ सिमिलर ही है, एक ही कैटेगरी की बात कर रहे हैं। धन के साथ ई लगाया तो बन गया धनी, तो ये भी क्या है, एक सिमिलर एक कैटेगरी की बात कर रहे हैं। तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट आता है प्रत्यय। अब प्रत्यय को इंग्लिश में क्या कहते हैं वो भी आपको पता होगा, तो जानकारी अच्छी चीज होती है। तो प्रत्यय को हम कहते हैं इंग्लिश में Suffix. आपने देखा होगा Suffix एंड प्रीफिक्स। तो Suffix क्या होता है? Suffix का मतलब होता है प्रत्यय, और प्रीफिक्स का मतलब क्या होता है? प्रीफिक्स का मतलब होता है उपसर्ग। कैसे याद रखोगे? प्री पहले है ना, प्री, प्री मीन्स प्रीफिक्स यानी उपसर्ग। कैसे होते हैं? जैसे आपके साथ देख लो, आप जैसे लगाते हो आ, को, को मतलब क्या होता है? साथ। अब इंग्लिश में हम कैसे लगाते हैं? वर्कर हो मान लो, तो वर्कर क्या है? एक कर्मचारी। लेकिन अगर आपने इसके अंदर को वर्कर लगा दिया तो को वर्कर का मीनिंग क्या हो जाता है कि भी साथ में काम करने वाला कर्मचारी। सिमिलर सिमिलर लग रहा है ना, को मीन्स है साथ में, वर्कर है काम करने वाला, दोनों को जोड़ के साथ में बोल दिया को वर्कर। पहले बोल रहे थे वर्कर सिर्फ एक कर्मचारी के बारे में, अब को वर्कर आ गया तो वो सहायक कर्मचारी जो साथ में काम करने वाला कर्मचारी है उसके लिए बोल रहे हैं। तो इंग्लिश में भी यूज होते हैं। ऐसे ही Suffix, Suffix क्या होते हैं? प्रत्यय। जैसे आप बोलते हो पनिश, आपको लग रहा होगा कि हम इंग्लिश पढ़ रहे हैं, लेकिन थोड़ी थोड़ी जानकारी होना अच्छी बात होती है। जैसे हम बोलते हैं पनिश, अब पनिश के साथ अगर आप लगा दो क्या, मेंट, तो हो गया पनिशमेंट। पनिश मतलब भी क्या होता है, सजा। पनिशमेंट भी क्या है, सजा। लेकिन ये क्या कर रहे हैं, प्रत्यय में आपने देखा होगा कि किसी का इतना मीनिंग नहीं होता है, पर्टिकुलर किसी का मीनिंग का, ई का, ई का कोई मीनिंग नहीं था। जैसे हमने उपसर्ग में हर एक उपसर्ग जो लग रहा था उसका कुछ ना कुछ मीनिंग था, लेकिन प्रत्यय में ऐसा नहीं होता है। प्रत्यय में जस्ट हम क्या करते हैं, उस शब्द को कुछ अलग तरीके से बताते हैं जिससे वो शब्द रचना बन जाता है, एक नया शब्द बन जाता है। सेम ऐसे ही पनिश और उसमें मेंट लगा दिया, पनिशमेंट, यानी ये क्या हो रहा है, ये शब्द के पीछे जुड़ रहा है, किसी वर्ड के पीछे जुड़ रहा है, और ये क्या था, किसी वर्ड के आगे जुड़ रहा था। ठीक है, तो ये हो गया प्रत्यय की परिभाषा। अब देखते हैं प्रत्यय जब यूज करते हैं तो उस टाइम पे कुछ इंपॉर्टेंट बातें होती हैं जिनको हमको ध्यान रखना होता है। तो वन बाय वन वो सारे पॉइंट्स लेते जाते हैं। सबसे पहला पॉइंट क्या है कि जब प्रत्ययों का प्रयोग करते हैं तो उसको प्रयोग करते समय हमको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होता है। वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं, सबसे पहला देखते हैं। फर्स्ट दे रखा है, हिंदी भाषा में तत्सम, तद्भव और विदेशी शब्दों का प्रयोग होता है। बिल्कुल होता है, हम तत्सम, तद्भव और विदेशी शब्द हमने उपसर्ग में पढ़े हैं और हमको पता भी है कि ये शब्द होते हैं जिनको अलग-अलग तत्सम कौन से होते हैं, जो संस्कृत वाले होते हैं शब्द, तद्भव जो हिंदी में होते हैं, विदेशी जो बाहर से आए हुए शब्द होते हैं। तो इस तरह के प्रयोग होते हैं और इसी आधार पर प्रत्यय को भी क्या कर दिया है, तीन टाइप में बांट दिया गया है। कौन-कौन से, तत्सम, तद्भव और विदेशी। जो शब्द जिस कोटि का है उसके साथ उसी कोटि का प्रत्यय लगाया जाना उचित रहता है। कहने का मतलब क्या है कि अगर कोई शब्द आपका संस्कृत से रिलेटेड है, ठीक है, तो उसके साथ आपको वैसा ही संस्कृत जैसा ही प्रत्यय लगाना होता है। अगर आपका कोई शब्द हिंदी का है, तद्भव है, तो आप उसके साथ वैसा ही शब्द लगाएंगे। और अगर कोई चीज, कोई शब्द आपका विदेशी भाषाओं से है तो उसके साथ हमको वैसा ही प्रत्यय लगाना होता है। तो जैसा शब्द होगा वैसा हमको प्रत्यय लगाना होता है। कैसे, उदाहरण से देखते हैं। सबसे पहले क्या दे रखा है, पठ। पठ अनीय, पठ अनीय, पठनीय। अब पठ क्या है, पठ हम संस्कृत में यूज करते हैं, तत्सम है, तो तत्सम है इसलिए तत्सम जैसा ही हमने क्या लिया, उसका प्रत्यय लिया अनीय। ये संस्कृत में यूज होता है, हिंदी में यूज नहीं होता है ये वाला प्रत्यय। तो पठनीय यानी जैसा था, तत्सम था तो तत्सम जैसा लिया। नेक्स्ट है कमाना आओ। कमाना, हम कमाना कैसे बोलते हैं, हम कमाना अपने हिंदी वाले लैंग्वेज में बोलते हैं तो कमाना हो गया। इसमें हमने लगा दिया आओ। अब आओ हम संस्कृत में बोलते हैं क्या, नहीं, आओ हम हिंदी में यूज करते हैं। तो कमाना आओ बन गया कमाऊ। ठीक है, ऐसे ही फूल दान, फूल और दान। दान क्या है? ये हमारा विदेशी शब्द है फूलदान। हम तो घर पे फूलदान थोड़ी बोलते हैं, हम तो गमला बोलते हैं ना, लेकिन यहाँ पे क्या है? फूलदान, तो हो गया फूलदान। तो ये कौन सा हो गया? विदेशी भाषा का हो गया। तो जैसा हमने शब्द लिया वैसा हमने प्रत्यय लिया। तो ऐसा ध्यान रखना है हमेशा कि जब भी हम कोई भी शब्द लेते हैं तो उसी से रिलेटेड उसी के टाइप का हमको शब्द लेना है, उसी के टाइप का हमको प्रत्यय भी लेना है। क्लियर? नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट क्या दे रखा है? अनेक शब्द एक से अधिक प्रत्यय लगाकर भी बनते हैं। बिल्कुल, कई बार ऐसा होता है कि आपके पास एक शब्द होता है और उस शब्द में आपको एक से ज्यादा प्रत्यय देखने को मिलते हैं। जैसे समाज एकता, मेन शब्द तो क्या है? समाज। इसमें हमने एक लगा दिया तो बन जाता है सामाजिक, ता लगा दिया तो बन जाता है सामाजिकता। तो कितने हैं? एक से ज्यादा हैं। जैसे राष्ट्रीयता हो गया, राष्ट्रीयता, राष्ट्रीयता, तो राष्ट्र मेन शब्द है, उसमें ईय लगा, फिर उसमें ता भी लगा, तो एक साथ दो लगे। तो ऐसा कई बार हो सकता है कि आपको एक शब्द में एक से ज्यादा प्रत्यय भी मिल सकते हैं, मतलब दो मिल सकते हैं। ठीक है, ये हो गया हमारा दूसरा पॉइंट। हाँ, अगर आपको ऐसा कहा जाए कि आपको इस शब्द में से जैसे मान लो ये वाला ही आ जाता है, आपको, आपको मिल जाता है सामाजिकता, और कहा जाए इसमें से प्रत्यय को अलग करो, तो आप दो तरीके से कर सकते हो। एक तो आप लिख सकते हो समाज एक और ता, और दूसरा आप क्या कर सकते हो, दूसरा आप इसमें अलग-अलग करके क्या लिख दो, एक तो सामाजिक लिख दो और एक ता लगा दो, तो ये भी ठीक है, बट ये वाला जो है ज्यादा ठीक है। इस तरह से लिखा जाएगा तो पता चल जाएगा कि भाई क्या है, मूल शब्द ये है और ये दो प्रत्यय हैं, और इसके अंदर भी एक प्रत्यय अभी भी इंक्लूड है, यानी समाज फिर एक आता है, तब जाके पूरा सामाजिक बनता है। तो दोनों तरीके से कर सकते हो, लेकिन ज्यादा बेटर कौन सा वाला होगा, ये वाला होगा। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? नेक्स्ट पॉइंट दे रखा है, कुछ शब्द उपसर्ग और प्रत्यय दोनों के मेल से बने होते हैं। ऐसे शब्द भी मिलेंगे आपको जिसके अंदर उपसर्ग भी होगा, प्रत्यय भी होगा, दोनों होंगे। जैसे कि सम्मानित। अब इसमें देखो क्या है सम्मानित में, इसको अगर अलग करें तो क्या है, एक तो है सम, दूसरा है मान, देन है इत, सम्मानित। तो इसमें से इसको हटा देना, इसमें से मान क्या है, हमारा मूल शब्द है। मान में हमने सम लगाया तो सम्मान हो गया, ये हमारा क्या है, ये हमारा उपसर्ग है, और ये क्या है, हमारा प्रत्यय है, क्योंकि ये पीछे जुड़ रहा है। तो कई बार ऐसे शब्द भी मिल सकते हैं जिसमें उपसर्ग भी होगा और प्रत्यय भी होगा। अब आपको अगर ऐसा शब्द मिल जाता है सम्मानित और वहां पे पूछा जाता है कि इसमें प्रत्यय कौन सा है, तो आप तब आप क्या करोगे, तब आप ऐसे लिखोगे सम्मान जमा इत, सम्मानित, तब आप ऐसे लिखोगे। लेकिन अगर पूछा जाए कि इस शब्द को आपको बताना है कि इसमें कौन सा उपसर्ग और प्रत्यय है, तो आप सबको अलग-अलग करके बता दोगे, ठीक है। लेकिन तरीका क्या होता है, तरीका भी लिखने का सिखाऊंगी कि किस तरह से आपको एग्जाम में क्वेश्चन आता है और किस तरह से लिखा जाता है, वो हम एक्सरसाइज में करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आता है अभिमानी। इसमें क्या क्या आएगा? अभि, मान और ई। ई कौन सा? छोटा वाला, क्योंकि सॉरी बड़ा वाला, क्योंकि बड़ी की मात्रा है तो जैसी मात्रा दे रखी है आपको वैसा ही प्रत्यय लगाना होगा। गड़बड़ ये मत कर देना कि यहाँ पे इस तरह से बना दो, ये हो गया अभी, यहाँ आएगा मान और यहाँ आएगा ई। छोटी ई लगा दोगे तो गलत हो जाएगा, तो ध्यान रखना कि कौन सी मात्रा लगी हुई है वैसा ही हमको लगाना होता है अपने विच्छेद करते समय, ठीक है। तो ये हो गया हमारा थर्ड पॉइंट, जिसमें कई बार ऐसे शब्द मिलेंगे जिसमें उपसर्ग भी इंक्लूड होगा और प्रत्यय भी इंक्लूड होगा। Now next point, next point क्या है? प्रत्यय लगाकर नए शब्द बनाते समय कुछ शब्दों की ध्वनियों में परिवर्तन आ जाता है और कुछ में नहीं आता है। कैसे? मतलब जब हम शब्द बनाएंगे तो कई बार तो क्या होता है, ध्वनि में चेंज आता है और कई बार चेंज नहीं आता है। जैसे हमने अभी अभी देखा था सामाजिकता, चेंज हो गया था, समाज जमा एक जमा ता, सामाजिकता, साउंड में चेंज आ गया, सामाजिकता हो गया। कहाँ हम समाज बोल रहे हैं, कहाँ हम समाज बोल रहे हैं, ठीक है। तो इसमें साउंड में हमारे चेंज आया। तो ऐसा हो सकता है जब हम प्रत्यय लगाएंगे तो हमारे साउंड में चेंज आ सकता है। जैसे हमने स्टार्टिंग में देखा था क्या था, धन ई, धनी, तो जैसा बोल रहे थे वैसा साउंड आ रहा था, धन ई धनी, जब जोड़ा तब भी सेम सेम आ रहा था, तब ऐसा साउंड में चेंज नहीं था। तो हो सकता है कई बार चेंज हो सकता है, कई बार नहीं हो सकता है। तो जैसे देखो उदाहरण में बचपन, बचपन, अब ये बचपन कैसे बना है? ये बचपन बना है बच्चा और पन से, अलग-अलग थे तो कैसे साउंड आ रहा था, बच्चापन, जब बनाया तो क्या बन गया, बचपन, तो साउंड में चेंज आ गया, बिल्कुल आ गया। नेक्स्ट देखते हैं अपनापन, इसको जब लिया अपना पन, अपनापन, जब जोड़ा, जब अलग किया, दोनों सेम सेम हो रहा था, ऐसा कुछ चेंज नहीं आ रहा था। तो एक बार साउंड में चेंज आया, एक बार नहीं आया। नेक्स्ट धार्मिक, धार्मिक कैसे बना होगा, धर्म एक बना धार्मिक, साउंड में चेंज आया, बिल्कुल आया। कैसे? क्योंकि हम एक बोल रहे थे धर्म एक और अब बोल रहे हैं धार्मिक, जैसे समाज एक सामाजिक, तो साउंड में चेंज आया। तो हो सकता है कई बार हमारे जब भी हम यूज करेंगे तो हमारे साउंड में चेंज आ भी सकता है और चेंज नहीं भी आ सकता है। तो ये नेक्स्ट पॉइंट है। नाउ लास्ट पॉइंट क्या है, नेक्स्ट है कुछ शब्दों में ये ध्वनि जो है परिवर्तन दो स्थानों पर हो सकता है। दो स्थानों कैसे, कि जब हम उसको जोड़ेंगे तो हो सकता है उनके साउंड में चेंज आएगा। तो साउंड हर बार कैसा होता है, जैसे हमने धन ई लिखा था, तो हमने ऐसे बनाया था धनी, तो साउंड यहाँ चेंज नहीं हुआ था, इस जगह चेंज हुआ था, सिर्फ इसी जगह चेंज हुआ था, धनी, राइट। जैसे हमने धार्मिक देखा था, तो धार्मिक कैसे था, धर्म और एक, इस तरह से था। तब हमने जब बनाया तो कैसे बना, धार्मिक। साउंड कहाँ चेंज हुआ, साउंड एक तो यहाँ चेंज हुआ ही क्योंकि धार्मिक बोल रहे हैं, लेकिन धर्म था, धर्म था, यहाँ धार हो गया, धार्मिक, तो साउंड दो स्थानों पे चेंज हो गया। एक तो यहाँ पर क्या हो रहा था, यहाँ पे सिर्फ पीछे पीछे चेंज हुआ, आगे पे कुछ नहीं हुआ, आगे जैसा था वैसा का वैसा ही था। जैसे कमाना था तो कमाऊ था, कमाऊ, कमाऊ नहीं था, कमाऊ था, मतलब स्टार्टिंग का साउंड जो था वो चेंज नहीं हुआ था। लेकिन कई ऐसे शब्द आ सकते हैं जहां पे साउंड आपको चेंज मिलेंगे, जैसे सामाजिकता। सामाजिकता में क्या था, समाज जमा एक जमाता सामाजिकता था, लेकिन अगर हम उसको बोलते हैं तो समाज बोलते हैं और जब जोड़ रहे हैं तो सामाजिकता बोल रहे हैं, तो साउंड कहाँ कहाँ चेंज हुआ, आगे भी हुआ पीछे भी हुआ, मतलब दो स्थानों पे साउंड चेंज हुआ। तो ये ऐसे शब्द हो सकते हैं, कुछ शब्द ऐसे भी हो सकते हैं जिसमें आपको साउंड दोनों तरफ से चेंज मिल सकता है। ऐसे कौन सा हो सकता है, जैसे लिखा है पारलौकिक, तो पारलौकिक होगा कैसे वैसे, परलोक जमा एक, पारलौकिक। तो यहाँ पर पार आर जो आ रहा है ये साउंड के चेंज से है, तो बन जाएगा परलोक जमा एक। क्लियर? तो ये हो गए हमारे नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट देखते हैं हम प्रत्यय के भेद। प्रत्यय के भेद क्या होते हैं? प्रत्यय के भेद दो टाइप के होते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं प्रत्ययों को दो मेन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। एक है आपका स्रोत के आधार पर और दूसरा है आपका प्रकृति के आधार पर। आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कैसे वाले आने वाले हैं, प्रकृति के आधार पर। और ओवरऑल देखा जाए, अगर आपसे क्वेश्चन मांगे जाते हैं तो वो वहां कहाँ से आते हैं, वो आते हैं आपके टोटल दोनों में से। सिर्फ आपसे पूछा जाएगा, कोई भी एक शब्द दे दिया जाएगा, कहा जाएगा इसमें प्रत्यय निकालो और मूल शब्द निकालो, या प्रत्यय दे दिया जाएगा और कहा जाएगा इसके अंदर आपको शब्द डाल के नया शब्द बनाना है, तो ये आ सकता है। तो उसके अंदर हमको सिर्फ शब्दों को ध्यान रखना है, वहां पे हमसे ये सारी चीजें नहीं पूछी जाएंगी। लेकिन जब आपके fill in the blanks type में आते हैं तो वहां पे क्वेश्चंस जो बनेंगे वो आपके यहाँ से प्रकृति के आधार पर जो प्रत्यय हैं जो बिहार बोर्ड में पूछे जाते हैं वो यहाँ से पूछे जाएंगे कि प्रकृति के आधार पर कौन से होते हैं, कैसे कैसे होते हैं, कौन सी परिभाषा होती है, उनकी परिभाषा दे दी जाएगी और बीच में फिल इन द ब्लैंक्स बना दिया जाएगा और वहां पे आपको जो मेन जिसको बोला जाता है वो शब्द लिखा जाएगा। अभी मैं बताऊंगी आपको किस तरह के क्वेश्चन आते हैं। स्रोत के आधार पर कौन से होते हैं, स्रोत मतलब सोर्सेस, हमारे सोर्सेस कौन कौन से हैं। तो सोर्स जो हमने अब तक इतने सारे शब्द पढ़े थे, जैसे हमने उपसर्ग में देखे थे वैसे ही प्रत्यय में भी होते हैं। तो सोर्स के आधार पर, स्रोत के आधार पर हमारे होते हैं तत्सम, तद्भव और विदेशी, क्योंकि हमारे ये शब्द जो हैं इसी में से नए शब्द बने होंगे। तो स्रोत के आधार पर जितने हमारे पास सोर्सेज हैं उसके आधार पर ये हैं। सबसे पहले देखेंगे स्रोत के आधार पर। स्रोत के आधार पर क्या कहा जाता है, जो प्रत्यय मूलतः, जहां पर शब्द मूलतः आ जाता है उसका मतलब क्या होता है, जहां पर कोई चीज हंड्रेड परसेंट श्योरिटी वाली चीज नहीं होती है, यानी कि यहाँ पे नाइन्टी नाइन परसेंट होगा, किसी एक परसेंट की बात कही जा रही होगी नहीं के बारे में। तो जो प्रत्यय मूलतः जिस भाषा का है उसी भाषा का लिया जाता है। हमने अभी भी देखा था कि तत्सम है तो तत्सम शब्द लिया जाएगा, लेकिन ऐसा हंड्रेड परसेंट नहीं होगा, नाइन्टी नाइन परसेंट हो सकता है, एक वन परसेंट का चांस हो सकता है जहां नहीं होगा। अगर ये मूलतः नहीं लिखा होता तब ये पत्थर की लकीर होती कि जैसा शब्द लेंगे वैसा ही प्रत्यय लेंगे, लेकिन मूलतः लिखा हुआ है इसका मतलब ऐसा जरूरी नहीं है, हो सकता है सिचुएशन के अकॉर्डिंग ये चीज चेंज हो सकती है। तो मूलतः जिस भाषा का है वह उसका स्रोत कहलाती है। इस स्रोत के आधार पर जो प्रत्यय हैं वो तीन टाइप में बांटे गए हैं। कौन-कौन से हैं? तत्सम प्रत्यय, तद्भव प्रत्यय, विदेशी या फिर आगत प्रत्यय। वन बाय वन इनको देखते जाते हैं और इनके उदाहरण देखेंगे कि कौन-कौन से होते हैं। सबसे पहले देखते हैं तत्सम प्रत्यय। तत्सम कौन से होते हैं? हिंदी भाषा में संस्कृत के जिन प्रत्ययों का प्रयोग किया जाता है उन्हें हम तत्सम प्रत्यय कहते हैं, क्योंकि ये शब्द हम कैसे यूज कर रहे हैं, हम हमारे हिंदी की लैंग्वेज में यूज कर रहे हैं। तो तत्सम के तत्सम प्रत्यय यानी कि संस्कृत के कुछ प्रत्यय होंगे, जब हम उनको यहाँ पर यूज करते हैं हिंदी के शब्दों के साथ तो ये क्या बन जाते हैं, हमारे तत्सम प्रत्यय बन जाते हैं और हमारे लिए एक नया शब्द का निर्माण कर देते हैं। तो उदाहरण के लिए कौन-कौन से हैं, जैसे देखो मान, ठीक है, मान, अब इसमें क्या लगा हुआ है, हलंत लगा हुआ है। त्व, ये क्या है, ये भी हम संस्कृत में शब्द यूज करते हैं। वान और अनीय। अब इनके साथ जैसे श्री, श्री के साथ मान लगा दिया, बन गया श्रीमान। गतिमान, गतिमान। श्री हम किसी की रेस्पेक्ट के लिए यूज कर रहे हैं, बोल दिया श्रीमान, गतिमान। ऐसे ही त्व, गुरु त्व, गुरुत्व, लघुत्व, लघुत्व। अब यहाँ पे आप शब्द नोटिस करोगे तो क्या है, आपको ये थोड़ा संस्कृत वाले ही फील दे रहे हैं, मतलब शुद्ध हिंदी वाला फील नहीं आ रहा है। तो ये चीज क्या है, ये ऐसे प्रत्यय हैं जो शब्दों के वैसे ही शब्दों के साथ जुड़ते हैं। अब हम गुरु गुरु नहीं बोलते हैं, बहुत कम ही बोलते हैं हम हम टीचर, टीचर, ये सारी चीजें, शिक्षक, इस ऐसे शब्द बोलते हैं। गुरु हम कहाँ बोलते हैं, शुद्ध जब संस्कृत की बात की जाती है तब हम वहाँ पे गुरु बोलते हैं। तो आपको शब्द ऐसे ही मिलेंगे, तत्सम वाले शब्द मिलेंगे, उनके साथ तत्सम वाले ही प्रत्यय लगाए जाते हैं। नेक्स्ट है वान, तो वेगवान, गति, वेगवान हो गया, धनवान हो गया, तो ये धनवान, ये सारे वान जो हैं, ये वान क्या है, प्रत्यय है, पीछे लग के एक नया शब्द बना रहे हैं। अनीय, पठनीय, लिखनीय, ये सब चीजें, गमनीय, ये सभी शब्द कैसे हैं, संस्कृत में यूज होते हैं। तो ऐसे शब्द, ऐसे प्रत्यय जो किसी तत्सम शब्द के साथ जुड़ के एक नया शब्द बना देते हैं, वो क्या कहलाते हैं हमारे, वो कहलाते हैं हमारे तत्सम प्रत्यय। नाउ नेक्स्ट आता है तद्भव। तद्भव यानी हिंदी वाले होंगे। अब यहाँ पे आपको खुद से ही फील होगा कि हाँ इसमें हिंदी हिंदी वाला फील आ रहा है। संस्कृत प्रत्ययों से हिंदी ने जो अपने प्रत्यय विकसित कर लिए उन्हें तद्भव प्रत्यय कहते हैं। संस्कृत में कुछ प्रत्यय थे, उनको थोड़ा सा मोड़ तोड़ के एक नया प्रत्यय बना दिया और उसको हिंदी में यूज करने लग गए। तो हिंदी में यूज करने लगे और हिंदी के शब्दों के साथ यूज करने लग गए, वो बन गए तद्भव प्रत्यय। ठीक है, संस्कृत में कुछ प्रत्यय थे, उनमें से कुछ तोड़ मोड़ के कुछ नए प्रत्यय बना दिए गए और वो हिंदी में यूज होने लग गए। तो हिंदी के शब्दों के साथ वो प्रत्यय जुड़ के क्या बन गए, वो हमारे तद्भव वाले हो गए। अब यहाँ पे शब्द कैसे मिलेंगे, आपको बिल्कुल देसी फील दे रहे होंगे कि हाँ ये तो हमारी हिंदी भाषा वाला ही शब्द लग रहा है। उदाहरण देखते हैं। फर्स्ट दे रखा है ईय, ठीक है, ईय से क्या हुआ, राष्ट्रीय, भारतीय, नगरीय, ठीक है, ये सारे शब्द क्या हैं, ये ईय प्रत्यय से बने हैं। तो इसमें मूल शब्द कौन सा निकला, राष्ट्र ईय, भारत ईय, नगर ईय, तो ये हो गए हमारे ईय प्रत्यय से। नेक्स्ट है ई, ई से धनी, बाहरी, पहाड़ी, तो ये क्या हो गए, ई प्रत्यय से बन गए। नेक्स्ट है नी, जाटनी, शेरनी, ऊँटनी, ये क्या है, एक हम बोल रहे हैं जाट, एक बोल रहे हैं जाटनी, तो एक तरह से क्या बना रहे हैं, ये स्त्रीलिंग भी बना रहे हैं। शेर शेरनी, ये भी क्या है, स्त्रीलिंग हो गया। ऊंट ऊंटनी, ये क्या बन गया, स्त्रीलिंग बन गया। तो जैसे ही हमने एक प्रत्यय लगाया तो उससे नई नई चीजें हो गई। हो सकता है कभी किसी चीज का उल्टा भी हो जाता है, ठीक है, विपरीत रूप भी हो सकता है, लिंग बन गया, विलोम शब्द बन सकता है, कुछ भी बन सकता है। तो ये शब्द रचना होता ही क्या है, एक नए शब्द की रचना होते ही आपको एक नया शब्द भी मिल जाएगा और उसी के साथ एक नई चीज भी सीख लेते हो। जैसे संधि से हमने क्या क्या चीजें सीखी थी, संधि से हमने शब्दों को शुद्ध करना सीख लिया था, संधि से हम नए शब्द बनाना सीख गए थे, संधि के साथ साथ हमने बाकी समास भी सीखा था कुछ कुछ जगह पर। तो इसी तरह से सब सारी चीजें एक साथ जुड़ी हुई हैं, इसलिए शब्द रचना में ये चारों पार्ट जो हैं एक दूसरे के कभी ना कभी कहीं ना कहीं काम आते रहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं लास्ट आन, चाल आन चालान, कट आन कटान, मिल आन मिलान। तो मिल और आन दोनों मिलकर क्या बन गए, मिलान। अब यहाँ पे जितने भी शब्द हैं आपको कहीं से भी ऐसा फील नहीं आ रहा होगा कि ये हमको संस्कृत जैसा फील आ रहा है, नहीं आ रहा है, क्योंकि ये क्या है, ये हमारे हिंदी के शब्द हैं और उन्हीं के साथ हमारे प्रत्यय भी ऐसे लगे हैं और उनसे बन गया एक हमारा नया शब्द जिसे हम क्या बोलते हैं, तद्भव शब्द बोलते हैं। और ये बने कैसे हैं, तद्भव प्रत्यय से बने। नेक्स्ट आता है हमारा विदेशी प्रत्यय या फिर आगत प्रत्यय। विदेशी बाहर से आए हुए हैं। हिंदी भाषा में संस्कृत भाषा के अतिरिक्त अन्य भाषाओं के तीन प्रत्ययों का प्रयोग किया जाता है, उन्हें हम विदेशी या फिर आगत भाषा, आगत प्रत्यय कहते हैं। कौन सी तीन भाषाएं हमने उपसर्ग में भी समझी थी, उर्दू, फारसी और अंग्रेजी। उन्हीं से रिलेटेड कुछ कुछ शब्दांश जो हैं, जो प्रत्यय हैं, वो यूज होने लग गए और हमको जब वो शब्द पढ़ेंगे तो हमको लगते हैं कि ये दूसरी भाषा जैसे लग रहे हैं। जैसे कि उदाहरण में देखो, मंद, तो मंद, मंद से क्या बन गया? अक्कलमंद, जरूरतमंद, ठीक है। तो ऐसे श-, ऐसे प्रत्यय जुड़ के हमको कैसे दिख रहे हैं ये, ये हमको थोड़े दूसरी भाषा जैसे लग रहे हैं। तो मंद जो है हम अपनी भाषा में यूज नहीं करते हैं प्रत्यय, ये दूसरी भाषा का है। जैसे दर हो गया, तो जैसे जादूगर हो गया, सौदागर हो गया, तो गर जादू, ठीक है, उसमें लगा दिया गर, जादूगर। सौदा, सौदा मतलब हम जब कोई चीज का सौदा करते हैं, लेन देन करते हैं, और गर लगा दिया सौदागर, यानी लेन देन करने वाला व्यक्ति, उसके बारे में बोल रहे हैं। तो ऐसे शब्द भी हो सकते हैं कुछ जो पीछे की तरफ जुड़ेंगे और दूसरी भाषा से, मतलब विदेशी होंगे। अब हो सकता है वो अंग्रेजी भी हो सकते हैं, उर्दू भी हो सकते हैं, आपके फारसी भी हो सकते हैं, लेकिन इतना डिटेल में आपको नहीं देखना है कि कौन सा उर्दू का होगा, कौन सा फारसी होगा। आपको सिर्फ एक प्रत्यय मिलेगा, उसके साथ आपको नए शब्द बनाने होंगे। तो शब्द आपको पता होना चाहिए कि मूल शब्द कौन सा है और प्रत्यय लगा के वही भाषा, वही शब्द बन रहा है, उससे रिलेटेड हो रहा है या नहीं। क्योंकि जैसे जादूगर बोल रहे हैं तो जादू मैजिक के बारे में बात हो रही है और जादूगर यानी मैजिशियन के बारे में बात हो रही है, यानी दोनों सिमिलर लग रहे हैं, मतलब बात जादू की हो रही है। तो ऐसे जोड़ के आपको सही निकालना है, कुछ भी सर पर नहीं डाल देना है कि हाँ चलो चलो बन गया चलेगा, नहीं, ऐसे नहीं, बिल्कुल सेलेक्टेड होना चाहिए और बिल्कुल सही मायने में वो सही होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है नाक। अब नाक में क्या है? नाक नोज वाली नाक नहीं, नहीं वो वाली नहीं है, ये एक शब्द है, मूल शब्द तो दिख रहा है लेकिन ये अभी प्रत्यय का काम कर रहा है। तो दर्दनाक, खतरनाक, ये क्या है? एक नया शब्द बना रहे हैं, खतरनाक, खतरनाक। नेक्स्ट है दार। दार बेलदार, किराएदार, दुकानदार। दुकान, दुकान की बात हो रही थी, शॉप की, दुकानदार, उसके अंदर जो मालिक बैठता है उसके बारे में बात हो रही है। तो नया शब्द बन गया, एक हमने दार लगा के एक नया शब्द बना दिया और उसका मीनिंग भी निकल रहा है। तो शब्द भी डालो, उसके साथ जो प्रत्यय डालो, दोनों का मीनिंग निकलना चाहिए, ऐसे ही कुछ भी हवा में नहीं होना चाहिए, दोनों रिलेट करने चाहिए। क्योंकि जब बनाओगे ना हंड्रेड परसेंट गलती करोगे, इसलिए मैं बार बार ये रिपीट कर रही हूँ, मीनिंग निकलना चाहिए, सिमिलर मीनिंग निकलना चाहिए, मतलब उससे रिलेटेड नहीं होना चाहिए, कुछ अलग नहीं होना चाहिए। जैसे हमने दुकान की बात की थी, दुकान, दो कान, नहीं नहीं दो कान की बात नहीं हो रही थी, दुकान मतलब दुकान था तो उसमें कोई उपसर्ग नहीं लगा हुआ था। अगर हम उसको अलग करते दू और कान तो हो रहा है अलग, लेकिन वहां पे दू एज अ उपसर्ग नहीं था। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है, क्लियर। नेक्स्ट आते हैं हम, ये हो गया हमारा स्रोत के आधार पर, अब आता है प्रकृति के आधार पर, यानी कि नेचर के आधार पर। प्रकृति के आधार पर होता है कृत प्रत्यय, तद्धित प्रत्यय। वेरी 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 इंपॉर्टेंट, ठीक है, ध्यान से समझना है इनको। कृत प्रत्यय, तद्धित प्रत्यय, वन बाय वन सबको देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं कृत प्रत्यय। कृत प्रत्यय क्या होता है? ऐसे प्रत्यय जो किसी क्रिया के सार्थक रूप अर्थात धातुओं के अंत में जोड़ते हैं और क्रिया के अंत में जुड़ने के बाद उनके अर्थ को पूर्णतः परिवर्तित कर देते हैं, <clears throat> परिवर्तित कर देते हैं, ऐसे प्रत्यय को हम क्या कहते हैं? कृत प्रत्यय कहते हैं। पहले लाइन समझते हैं, किसी क्रिया के सार्थक रूप अर्थात धातु के अंत में जुड़ते हैं। क्रिया जो भी हम काम करते हैं, हंसना, खाना, पीना, रोना, धोना, ये सब चीजें क्या हैं, ये हमारे एक्शंस हैं, इनको हम क्रिया कहते हैं। तो इन क्रिया के साथ या फिर धातु, धातु क्या होता है, जिससे क्रिया बनती है। जैसे हम बोलते हैं पठ या पढ़, तो पढ़ क्या है, मेन धातु है। जब हम उसमें ना लगाते हैं तब वो पढ़ना यानी कि क्रिया बन जाती है। हंस, हंस एक धातु है, संस्कृत पढ़ोगे ना जब, तो वहां पे आप देखोगे हंस क्या है, एक धातु है। हंस के साथ ना लगाएंगे तो बन गया हंसना, वो एक हमारी क्रिया है। तो या तो क्या हो, या तो किसी धातु के साथ या किसी क्रिया के साथ अंत में जुड़ते हैं और एक नया शब्द बनाते हैं, उनको हम कृत प्रत्यय कहते हैं। यानी अब जब भी, इससे पहले हमने जितने भी शब्द देखे थे वो कुछ भी थे, ठीक है, लेकिन अब कृत प्रत्यय के लिए एक पर्टिकुलर एक चीज कह दी है कि जब भी कृत प्रत्यय अगर आप देखोगे तो वहां पे क्या होगा, पहला शब्द जो है वो आपका कोई क्रिया होगा या फिर धातु होगा। क्रिया यानी कि जो भी हम काम करते हैं, जो भी हमारे एक्शंस होते हैं, जैसे पढ़ना हो गया या धातु पढ़, हंसना हो गया या लिख, लिख क्या है, धातु लिखना, लिखना क्या हो गई हमारी क्रिया। तो या तो धातु हो या क्रिया हो और उनके साथ कोई प्रत्यय जुड़ेगा, कुछ भी जुड़े, उनसे एक नया शब्द बने, वो कहलाता है हमारा कृत प्रत्यय। तो यहाँ पर कृत प्रत्यय के मिलाप से जो नया शब्द बनता है, जो नया शब्द बन के आएगा, मतलब इन दो, दो शब्द होंगे, इन दो से जो नया शब्द बनकर आएगा उनको हम कौन सा शब्द कहते हैं, कृदंत शब्द कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट आ सकता है कृदंत शब्द क्या होता है, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कृदंत शब्द कैसा होगा, जिसमें पहला पद जो है वो क्या हो, क्रिया या धातु, क्रिया या धातु के साथ जब हम कोई प्रत्यय जोड़ के नया शब्द बनाते हैं उसको हम कृदंत शब्द कहते हैं, ठीक है। और ऐसे ही कृत प्रत्यय की परिभाषा भी आ सकती है, इस, इस तरह से आ सकता है फिल इन द ब्लैंक्स में, किसी क्रिया के सार्थक रूप अथवा धातु के अंत में जोड़ने वाले प्रत्यय से जोड़ने वाले प्रत्यय को क्या कहते हैं, तो वो होता है हमारा कृत प्रत्यय। तो इस तरह से आपके क्वेश्चन आ सकते हैं। तो कृत प्रत्यय जब हम किसी क्रिया या धातु के अंत में कोई प्रत्यय जोड़कर बनाते हैं वो होते हैं हमारे कृत प्रत्यय, और इनसे बने हुए जो नया शब्द होता है उसको हम कहते हैं कृदंत शब्द, ठीक है। उदाहरण देखते हैं, जैसे खाना, खाना हमारी क्रिया है, खाना ऊ, खाना ऊ, दोनों से मिलकर क्या बन गया, खाऊं, नया शब्द बन गया खाऊं, ठीक है। नेक्स्ट मिलना, मिलना किससे मिलना है ना, किसी चीज से मिलना, आवट, और दोनों से मिलकर क्या बन गया, मिलावट, नया शब्द बन गया, बिल्कुल अलग, डिफरेंट। पटकना, किसी को पटक रहे हैं, उठा के पटकते हैं ना किसी को, पटकना ई, और दोनों से मिलकर क्या बन गया, पटकी। यानी अब यहाँ पे ना जो है ना ये हट जाएंगे, इनको हटा के हम ये जो प्रत्यय है उनको लगा देंगे। जैसे खाना, ना हट गया और हो गया खाऊ, मिलना, ये ना हटके क्या बन जाएगा? ल में आ लग जाएगा, बन गया मिलावट। पटकना, तो ये ना हट जाएगा, बन जाएगा पटक ई, पटकी। नेक्स्ट उड़ आन, उड़ आन में क्या हो जाएगा? ये आ जो इसके साथ जुड़ जाएगा, बन जाएगा उड़ान। अगर इसकी जगह कोई और व्यंजन होता, यहाँ पर कुछ और होता, ना ना ऐसा कुछ होता, तो उसको हम हटा देते, लेकिन यहाँ पे ना नहीं था, उड़ था, तो उड़ के साथ बाकी का जितना भी बचा हुआ था उसको हमने जोड़ दिया। यहाँ पे आप देखोगे मोस्टली आपको कैसे मिलेंगे, कोई ना कोई स्वर मिलेंगे और उन स्वर के साथ मिलकर एक नया शब्द बना होगा। तो जहां पर स्टार्टिंग में आपको क्या मिलेगा, स्टार्टिंग में क्रिया मिलेगी या कोई धातु मिलेगी। अब यहाँ पे क्रिया नहीं थी, यहाँ पे धातु थी, यहाँ पे उड़, उड़ एक धातु थी, उड़ ना होता तो वो क्रिया हो जाती, लेकिन यहाँ पे उड़ एक धातु थी, बाकी सभी जगह पे हमको क्रिया मिली थी। तो जब भी क्रिया या धातु के अंत में कोई प्रत्यय जुड़ता है वो कौन सा कहलाता है, कृत प्रत्यय कहलाता है। और उनसे बना हुआ ये नया शब्द है। अब ये जो नए शब्द हैं ये हमारे कौन से शब्द हैं, कृदंत शब्द हैं। ठीक है, एक नया शब्द सीखने को मिल गया आपको। अब से पहले हमने तत्सम, तद्भव और विदेशी देखे थे, अब हमने एक और शब्द देख लिया, कृदंत शब्द। मूल शब्द भी देखा, सार्थक शब्द भी हम समझते हैं, तो एक नया शब्द आ गया कृदंत शब्द। तो कृदंत शब्द कौन से होंगे, जिसमें क्रिया के साथ कोई प्रत्यय लगा हुआ होगा। क्लियर। नाउ नेक्स्ट, नेक्स्ट है तद्धित प्रत्यय। क्या होते हैं ऐसे प्रत्यय जो किसी संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण आदि शब्दों के अंत में जुड़ते हैं और इन शब्दों के अंत में जुड़ने के बाद उनके अर्थ में पूर्णतः परिवर्तन ला देते हैं। ऐसे प्रत्ययों को हम क्या कहते हैं, तद्धित प्रत्यय कहते हैं। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण। कृत प्रत्यय में क्या था, सिर्फ और सिर्फ क्रिया था। यहां पर क्या है, तद्धित प्रत्यय में संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण, यानी यहां पर आने वाले शब्द सारे क्या होंगे, या तो संज्ञा हो सकते हैं, संज्ञा हमने पढ़ा था ना, अभी अगर हम संज्ञा पहले नहीं पढ़ते तो हमको थोड़ा थोड़ा डाउट रहता कि संज्ञा क्या होती है, हम सर्वनाम नहीं पढ़ते तो हमको थोड़ा थोड़ा डाउट रहता, विशेषण नहीं पढ़ते तो हमको डाउट रहता, लेकिन अब हमको आता है। संज्ञा किसी व्यक्ति, स्थान, वस्तु, स्थिति, स्वभाव, अवस्था, जिस चीज को आप नाम दे सकते हो वो संज्ञा होती है। संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले सारे शब्द क्या कहलाते हैं, सर्वनाम कहलाते हैं। और विशेषण, जब हम किसी की विशेषता बताते हैं, किसकी, संज्ञा और सर्वनाम की अगर हम विशेषता बताते हैं तो वो विशेषण होते हैं। तो आपको विशेषण यानी कोई विशेषता दिख रही होगी या कुछ संज्ञा दिख रही होगी या संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले कोई शब्द सर्वनाम दिख रहे होंगे, उनके साथ आप कोई प्रत्यय जोड़ोगे तो वहां से नया शब्द बन के आएगा। उन वो जो शब्द जुड़, जो प्रत्यय जुड़ते हैं किसी संज्ञा या सर्वनाम या विशेषण के साथ, वो कहलाते हैं हमारे तद्धित प्रत्यय। ठीक है, जैसे रंग, ठीक है, रंग में त लगा दिया, बन गया रंगत। यहाँ पे कोई ऐसे स्पेशल क्राइटेरिया नहीं है कि आपको प्रत्यय कौन सा लगाना है, आप कोई भी चीज लगा सकते हो, बस जो भी लगाओ जब जोड़ो तो उसका सिमिलर जैसा है, मतलब जिस कैटेगरी का है वैसा ही फील आना चाहिए, कुछ अलग से नहीं बन के आना चाहिए। श्रेष्ठतम, श्रेष्ठतम, अब श्रेष्ठ क्या है, किसी की विशेषता है, विशेषण है, उसमें तम लगा दिया, बन गया श्रेष्ठतम। लघु, छोटा, ये भी क्या है, किसी की विशेषता बता रहे हैं, लघु में ता लगा दिया, बन गया लघुता।
जयपुर इया, जयपुर एक संज्ञा है, किसी जगह की बात कर रहे हैं और उसमें लगा दिया इया, बन गया जयपुरिया। तो जयपुरिया आप किसी पर्सन की बात करें भाई ये कैसा है, जयपुरिया, जैसे मुंबई, मुंबई इया, मुंबईया, ठीक है। तो ये सारे शब्द होते हैं। अब ऐसा ही काला और काली, अब काला, काला में ई लगा दिया बन गया काली। अब काला और काली एक दो होता है ना, जैसे बॉय के लिए बोलते हैं तो स्त्रीलिंग वाले हो गया फील, यानी जेंडर फील हो जाता है। तो इस तरह से आपको जो शब्द लोगे, अब दोनों को ध्यान से समझना, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय में गलती कर देंगे, इसलिए समझ-, समझना कि कैसे होते हैं। कृत प्रत्यय में तो क्या होगा, आपकी कोई क्रिया होगी स्टार्टिंग में, ठीक है। और तद्धित प्रत्यय में क्या होगी, तद्धित प्रत्यय में आपको क्या मिलेगा, कोई संज्ञा हो सकता है या फिर विशेषण या फिर आपका सर्वनाम, ठीक है, ये हो सकता है। तो जब भी आप ध्यान दोगे तो आपका मूल शब्द स्टार्टिंग वाला देखना कि स्टार्टिंग में मूल शब्द कौन सा है। मूल शब्द जैसा होगा फिर प्रत्यय आप उसके अकॉर्डिंग लगा देना। प्रत्यय में तो आप कुछ भी लगा सकते हो, प्रत्यय के लिए स्पेसिफिक क्राइटेरिया नहीं है कि तद्धित के लिए हमको ये प्रत्यय लगाने हैं वो, बस आपको मूल शब्द ध्यान रखना है कि पहला शब्द कैसा होना चाहिए, ठीक है। तो हो गया कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। इसके अलावा हमने क्या क्या समझा, हमने समझा तत्सम, तद्भव और विदेशी प्रत्यय, ठीक है, क्लियर। अब कुछ प्रैक्टिस कर लेते हैं जिससे हमको और क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले अभ्यास नंबर वन देखते हैं। निम्नलिखित शब्दों में प्रत्यय लगाकर आपको नया शब्द बनाना है। ये दे रखा है मोटा, मोटा एक शब्द है, इसमें आपको एक शब्द डाल, एक प्रत्यय डालना है, कुछ भी बना दो। अब मोटा, मोटा में क्या लगा है, मोटा में पा लगा दें, बन जाएगा मोटापा। यहां पर हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम मोटा कोई विशेषता बता रहे हैं, व्यक्ति कैसा है, मोटा। अब पा लगा दिया तो मोटापा यानी उसकी स्थिति की बात कर रहे हैं, तो एक नई चीज आ गई। कैसे बनाओगे, जब भी आप लिखोगे तो इस तरह से लिखना, मूल शब्द, प्रत्यय, ठीक है, नया शब्द। इस तरह से जब भी आप कभी भी बनाओ तो इस तरीके से बनाओ ताकि पढ़ने वाले को समझ आए कि अच्छा ये मूल शब्द है, ओके ओके, बच्चे को पता है ये मूल शब्द है, ये प्रत्यय है, ओके, मोटापा सही है। जादू, अब जादू से क्या बनाए, अभी भी हमने बात की थी, जादू से बना दो जादूगर, ठीक है, हो गया जादूगर। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, शौक। शौक से क्या बनाए, शौक से बनाएंगे तो क्या बन जाएगा, शौक इन, बन गया शौकीन। इसके बाद आता है खेलना। खेलना क्या है, एक क्रिया है, ठीक है, खेलना, खेलना से क्या बना दो, खेली, ई बना दो ना, तो ये बन जाएगा खेली, ठीक है। नेक्स्ट है कमाना। कमाना से क्या बना सकते हो, कमाना और लगा दो ई, बन गया कमाई।
क्लियर? तो इस तरह से कोई भी शब्द है उसके साथ आप प्रत्यय लगा के बना सकते हो। जैसे इसमें मैंने क्या किया, इस ना को हटा दिया और एक नया प्रत्यय जोड़ के बना दिया। नेक्स्ट एक और चीज देखते हैं। अब आपको क्या करना है, इसमें उपसर्ग और प्रत्यय को अलग-अलग करके दिखाना है। अपमानित क्या क्या होगा, अपमानित किस तरह से, अपमान इत, ये क्या है हमारा उपसर्ग, ये है हमारा मूल शब्द और ये क्या है प्रत्यय। ठीक है, ऐसे ही विषमकारी, तो यहां आ जाएगा विषम, ये हो जाएगा कार और नेक्स्ट आ जाएगा ई, विषमकारी। परदेशी, पर देश और ई। आप चाहो तो वीडियो पॉज करके खुद से बनाना ताकि आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी कि हाँ हम किस तरह से बनाते हैं। स्वार्थी में स्व, अर्थ और मात्रा देखना कौन सी लगी है भाई, बड़ी ई की, तो आप बड़ी ई की लगाएंगे इसे, तो हो गया स्वार्थी। तो इस तरह से आप किसी शब्द में से उपसर्ग और प्रत्यय को भी अलग-अलग कर सकते हो। तो यहाँ पर आज का हमारा प्रत्यय का टॉपिक कंप्लीट होता है। नेक्स्ट मैंने आपके लिए एक छोटा सा क्वेश्चन छोड़ा है जिसके लिए सबको कमेंट सेक्शन में उसका राइट आंसर बताना है। देखो कितने बच्चे ध्यान से देखते हैं और कितने बच्चों को ये चीज़ें समझ में आई हैं, उपसर्ग और प्रत्यय। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। पहले मैं आपको क्वेश्चन दिखा देती हूँ। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है आपके लिए, नीचे दिए गए प्रत्ययों से जो शब्द नहीं बना है उस पर गलत का चिन्ह लगाइए। ठीक है, तो ये आपके लिए क्वेश्चन है, आंसर आप सभी लोग मुझे बताएंगे। तब तक के लिए tata, bye bye, thank you so much, take care.